विल्कम फ्रेंस, MD Health चैनल में आज हम बात करेंगे मा के दुआरा किन किन चीजों के सेवन करती है और किन बातों का ध्यान नहीं रखती है तो उनके गर्भाम पर रहे बच्चे करंग काला होने का चांस कापी बढ़ जाता है कि आप भी चाहते हैं आपका बच्च करंग गोरा पैदा हो या सावला पैदा हो तो इन बातों का अपने प्रेगनेंसी डिली रूटिन में उससे लाएं और वीडियो पसंद आया तो लाइक करें वो अपने दोस्तों के साथ सेयर करें वा प्रेगनेंसी से रिलेटेड, वाई हल्थ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें चले वीडियो स्टार्ट करते हैं नमबर फस्ट है जामून प्रेगनेंसी के दावरान जामून नहीं खाना चाहिए चुकि इसे बच्चे कर रंग दिक काला होने के संभावना होता है नमबर दूसरा है चाय वा कॉफी चाय वा कॉफी का देखतर मातरा में सेवन करती है तो आपका बच्चे कर रंग काला पैदोने के चांस काफी वड़ जाता है नम्मर तिस्रा, दौपिया गर्मिस्तान में हर समय व्यतित नहीं करना चाहिए हमें कि इसे बच्छे करागा होने के संभावन दिक होता है आप सुबह निकल सकते हैं इसमें सुर्म रम Бीटामिन डी के मातर बहुत होता है जिससे बच्ची करंग काला होने की प्रभावित हो सकता है असलियाद में बच्ची करंग काला क्यों होता है प्रेगनेंसी में मिलनीन नामा खर्मोज बनता है जब गर्वती मेला के सरीर में मिलनीन का लेबर बढ़ जाता है तब बच्ची का रंग हद से जादा काला हो जाता है वा मेलनिन केमिकल कम होता है तो बच्ची का रंग गुरा पैदा होता है वैसे तो माता पिता के जीन्स पर बच्ची का रंग ने भर करता है कमेंट करना भीलकूर न भूले इसी वीडियो देखने के लिए मैं चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद